डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 6 June 2022 मंडे यानी कि सोमवार के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य सा ज्योतिषीय विश्लेषण होता है। आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ उपाय भी बताया जाता है। राशिफल की तरफ हम अवश्य अग्रसर होंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर भी एक संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। 6 June 2022 का पंचांग इस तरह से: तिथि रहेगी षष्ठी, नक्षत्र रहेगा मघा, योग रहेगा हर्षण, करण रहेगा तैतिला और वार रहेगा सोमवार। सूर्य महाराज 5:24 AM पर उदय होंगे और अस्त होंगे 7:17 PM पर। चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा मघा, और सूर्य महाराज वृषभ राशि में रहेंगे, उनका नक्षत्र रहेगा रोहिणी का चौथा चरण। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:03 AM से 4:44 AM, Abhijit मुहूर्त 11:53 AM से 12:48 PM और अमृतकाल 11:50 PM से 1:34 AM। कुछ अशुभ मुहूर्तों की बात भी कर लेते हैं। राहु काल 7:08 AM से 8:52 AM और गुलिक काल 2:05 PM से 3:49 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो शिव चालीसा का एक बार पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर, शुरुआत करेंगे mesh के साथ। mesh राशि के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। एक चीज़ कहूँगा कि अपनी हॉबीज़ में थोड़ा टाइम ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि शायद अपनी बुद्धिमत्ता का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं ढंग से, और उसका कारण यही है कि कई उलझनों में उलझे हुए हैं, इसलिए जो आपकी थिंकिंग है वो क्लियर नहीं हो रही। थोड़ा सा अपने ज़िंदगी के रोज़मर्रा के कामों से हटकर कुछ करेंगे तो माइंड में एक फ्रेशनेस आएगी और क्लियर आपकी सोच हो जाएगी, क्लियर आपकी थिंकिंग हो जाएगी। अपनी बुद्धिमत्ता का पूरा पोटेंशियल आप यूज़ नहीं कर रहे हैं। आपके पास जो भी प्रॉब्लम है इस समय, आप आराम से उसका सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, लेकिन उलझनों में इतने उलझ गए हैं कि आपको क्लियर दिख नहीं रहा। ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में कुछ बहुत ही पॉजिटिव चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं। थोड़ा सा संयम बरतिए। ज़्यादा एनालाइज कर रहे हैं चीज़ों को, जो चीज़ें उतनी मुश्किल है नहीं, आप उनको सोच सोच कर उतना मुश्किल बना रहे हैं। इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। करियर पे चलते हैं। दिन अच्छा है, जल्दबाजी से बचना है। वाणी और एक्शंस दोनों में ही आपको जल्दबाजी नहीं दिखानी। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यदि हेल्थ केयर इंडस्ट्री से है कोई भी आपका बिजनेस, उससे रिलेटेड दिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। दिन तो ठीक है, छोटी मोटी यदि प्रॉब्लम्स आ रही थी तो आज उनको सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि आज दिन अच्छा है, दोनों की तरफ से अंडरस्टैंडिंग बेटर रहेगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ भी दिन अच्छा ही दिख रहा है, थोड़े अपनी ऊर्जा पर कंट्रोल कीजिएगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि पुरानी बातों पे ही खोए हुए हैं और जो एक्शन लेना चाहते हैं उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आता आपके, और यही चीज़ है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही है। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो कार्य क्षेत्र में थोड़ी अपनी, थोड़ा अपना ईगो को आपको कंट्रोल करना है, अहम को कंट्रोल करना है। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि शिवजी को किसी भी फल का भोग लगाकर ओम नमः शिवाय का 27 बार जाप करें। शुभ अंक है तीन, शुभ कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। थोड़ा सा आज कम बोलिएगा और जहाँ पे ज़रूरत नहीं है वहाँ पर आपको शब्दों का प्रयोग नहीं करना, वरना वो चीज़ आपके विपरीत ही जाएगी। कोई प्रॉब्लम्स आ रही है लाइफ में, उसका सॉल्यूशन आज प्राप्त हो सकता है। आज भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा, तो कई पॉजिटिव चेंजेस भी आपके लाइफ में आ सकते हैं। दिन तो अच्छा है लेकिन थोड़ा कम बोलना है। एक बार ज़रूर देखिएगा अपने आसपास कि वह कौन से लोग हैं, वह कौन सी चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में कुछ ऐड नहीं कर रही, जो सिर्फ आपको पीछे पुल कर रही हैं। यदि कुछ ऐसे लोग हैं, यदि कुछ ऐसी चीज़ें हैं, यदि आपकी कुछ ऐसी आदतें हैं, तो आज उनका छुट उनसे छुटकारा पाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि यही वो चीज़ें हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं, जो आपको अपना फुल पोटेंशियल पाने से रोक रही हैं। थोड़े से भ्रमित हो सकते हैं दिन के अंतिम भाग में। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अत्यंत शुभ दिन है। फाइनेंस से संबंधित जॉब करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा सा अपने बिजनेस के मार्केटिंग पर, उसकी एडवर्टीजमेंट पर थोड़ा सा ध्यान देंगे आज तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि आप शायद बहुत ज़्यादा प्लानिंग कर रहे हैं फ्यूचर के बारे में, शायद आपके पार्टनर अभी उस सेम अवस्था में नहीं है, तो जब तक आप सेम वेवलेंथ पे नहीं आ जाते तब तक फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोचना बंद कीजिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यदि मौका मिलता है आज अपने लाइफ पार्टनर से के साथ छोटे से ट्रिप पे जाने का, तो उस मौके को ज़रूर उठाइएगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि अपने अंडरस्टैंडिंग लेवल को थोड़ा सा और इम्प्रूव कीजिए और उसमें शायद मेडिटेशन, शायद कोई ना कोई मेंटल एक्टिविटी आपका साथ दे, क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि आप बहुत कुछ पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन वो रिटेंशन नहीं हो पाता। थोड़ा सा इस चीज़ पे ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, स्लीप डिसऑर्डर तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो जैसा मैंने कहा था कि भाग्य का साथ तो आपको अवश्य मिलेगा ही। उपाय है शिवजी का ध्यान करते हुए उनको एक घी का दिया अर्पण करें और शिव चालीसा का दो बार पाठ करें। शुभ अंक है आपका छः, कलर है लाइट ब्लू और भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। दिन तो अच्छा है, आ, कुछ नया सीखने के लिए बहुत अच्छा दिन है क्योंकि रिटेंशन पावर, चीज़ों को समझने की क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। कुछ नया करना चाहते हैं लेकिन आप वेट कर रहे हैं कि हाँ मेरे पास ये चीज़ आ जाएगी, ये पूरा हो जाएगा सामान, तब मैं कुछ नया करूँगा। ऐसी दुविधा में है तो मैं ये कहूँगा कि थोड़े रिसोर्सफुल बनिए, मतलब कि जो भी आपके पास है उन्हीं का यूटिलाइजेशन करते हुए कुछ अच्छा अपने लिए हासिल करने की कोशिश कीजिए। कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो पहले डिटेल्स उसकी ले लीजिए, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि आप जल्दबाजी में कोई बड़ा एक्शन लेना तो चाह रहे हैं लेकिन अभी तो थोड़े अंडर कॉन्फिडेंट हैं ही आप, लेकिन उसके बारे में डिटेल्स भी आपके पास पूरी नहीं है। तो जल्दबाजी में कुछ भी बड़ा कदम लेने से पहले सोच लें, समझ लें, चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से एनालाइज कर लें। पैसों के संबंध में आज कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपको दिन के मध्य भाग के बाद प्राप्त हो सकती है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आपसे यही कहूँगा कि आगे बढ़ना चाहते हैं तो आज का दिन है सेल्फ एनालिसिस का। बैठिएगा थोड़ी देर और देखिएगा कि जो लोग आगे बढ़े हैं वो किस बलबूते पे आगे बढ़े हैं, क्या उन्होंने अलग किया और आपको क्या अलग करना पड़ेगा कि आप नॉर्मल से हटकर आउट ऑफ the league जा पाएँ। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपके साथ थोड़ा सी आज परेशानी हो सकती है मानसिक स्तर पर। शायद जो भी आप प्लान कर रहे हैं वो वर्कआउट नहीं कर रहा, वो मतलब कि वो ढंग से काम नहीं कर रहा, और ये चीज़ आपको आज बहुत परेशान करेगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक ठाक सा दिन है, ज़्यादा लॉजिकल मत होइएगा। जब रिलेशनशिप की बात आती है, प्यार की बात आती है, ज़्यादा लॉजिकल नहीं होना चाहिए, जो शायद आप पिछले कुछ समय से हो रहे हैं। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि छोटी मोटी बातों को इग्नोर कर लीजिएगा। हो सकता है लाइफ पार्टनर की तरफ से कुछ ऐसी चीज़ करी जाए, बोली जाए जो आपको थोड़ा सा गुस्सा दिलाए। आपको कोशिश करना है कि उस चीज़ को इग्नोर करना है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, बहुत डिस्ट्रैक्टेड रह रहे हैं। एक स्टूडेंट का ध्यान मोस्टली उसकी स्टडीज़ पे ही रहना चाहिए, लेकिन इस समय ऐसा लग रहा है कि स्टडीज़ को छोड़कर आपका ध्यान हर चीज़ पर है। इस पे काम कीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक बता रहा है कि आपका अष्टम स्थान अत्यंत बली है, तो अकस्मात धन लाभ के योग अचानक से बन सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि महादेव को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाकर ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कीजिएगा। शुभ अंक है चार, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। दिन अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा, फिर भी कई चीज़ों को लेकर कंफ्यूजन, द्वंद्व की स्थिति इस समय लाइफ में चल रही है। ये करें या वो करें, वो करें या ये करें या कुछ और ही करें, ऐसी चीज़ें बहुत चल रही हैं मन में। ये थोड़ा आपको कंफ्यूज करेंगी आज भी।
आप अपनी लाइफ को एक मीनिंग देना चाहते हैं, मतलब कि चाहते हैं कि हर चीज़ के पीछे कुछ कारण हो, जो आप करें वो अच्छी दिशा में जाए। लेकिन इस समय बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपकी लाइफ में हो रही हैं जिसके पीछे ना कोई औचित्य है और आपको कभी-कभी लगता है कि लाइफ किसी डायरेक्शन में नहीं जा रही। मैं यही कहूँगा थोड़ा धैर्य धरिए और जो गैर ज़रूरी चीज़ें हैं अपनी लाइफ से उनको धीरे-धीरे करके निकालने की कोशिश कीजिए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कुछ बड़ा चेंज यदि लाना चाहते हैं अपनी लाइफ में तो उसके लिए एक्शन लेना स्टार्ट कर दीजिए। कोई भी बड़ा चेंज होता है, वो हमारी आदत हो या कोई बड़ा काम हो, वो एक दिन में नहीं होता, उसके लिए एक प्लानिंग करनी पड़ती है और वही प्लानिंग शायद आप नहीं कर पाते। कम्युनिकेशन पे अपनी ध्यान दीजिएगा। करियर पे चलते हैं, बहुत अच्छा दिन है। यदि कोई आपको काम मिला हुआ था, कोई प्रोजेक्ट मिला हुआ था तो आज उसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे, अच्छा दिन है। बिजनेस की जहाँ तक बात है, अत्यंत शुभ दिन है। कुछ काम जो अटक रहे थे वो पूरे होंगे, किसी कार्य में सक्सेस भी मिल सकता है। रियल एस्टेट से जुड़ा, मैन्युफैक्चरिंग से संबंधित कुछ भी काम करते हैं, लाभकारी दिन है। लव लाइफ पे चलते हैं। थोड़ा एंथुजियाज्म, थोड़ा उत्साह बढ़ाइए अपने लव लाइफ में। ऐसा लग रहा है सब कुछ इतना बोर हो गया है जैसे कि कोई इतने साल एक साथ रिलेशनशिप में रह चुका हो या पता नहीं कितने बीस तीस साल आप साथ में रह रहे हो, वैसा थोड़ा एक बोर्डम सा शायद आ गया है। यदि ऐसा है तो चीज़ों को चेंज करने का प्रयास कीजिए। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, पुरानी बातों पर बिल्कुल मत जाइएगा। एक बात भी पुरानी आपने छेड़ दी तो वो आर्ग्यूमेंट कहाँ जाके ख़त्म होगा शायद आपको भी पता नहीं होगा। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि एक अलग सा डर, एक अजीब सा डर आपके सबकॉन्शियस माइंड में चल रहा है और वो आपको परेशान कर रहा है। इस पे थोड़ा विजय पाने की कोशिश कीजिए, वरना ये आपको तंग करेगा। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग, चेस्ट से संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका सप्तम स्थान अत्यंत बली है। अपनी सोशल लाइफ को थोड़ा क्वालिटी दीजिए, यानी कि ऐसा नहीं कि सभी के साथ टाइम बिता रहे हैं। जो लोग आपकी लाइफ में आपके ख्यालों से मिलते जुलते हैं, जो आपकी लाइफ में कुछ ऐड करते हैं, उन्हीं के साथ थोड़ा सोशल हुआ कीजिए। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको महादेव का ध्यान करते हुए उनको पंचामृत का भोग लगाना है। शिवलिंग का अभिषेक कर सकते हैं पंचांग से, पंचामृत से, तो सबसे अच्छा है। और उसके बाद वहीं बैठकर आपको ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका दो, शुभ कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है 80%। चलते हैं लियो यानी कि सिंह की तरफ। बहुत सारी चीज़ों में हाथ आपने डाला हुआ है, ये भी कर लूँ वो भी कर लूँ, और उसके कारण से किसी चीज़ में सक्सेस मिल रहा है लेकिन कहीं पे लॉस भी हो रहा है। मैं ये कहूँगा कि ठीक है, आज के समय में मल्टीटास्किंग करनी पड़ती है, लेकिन इतना भी अपने आप को चीज़ों में मत उलझाइए कि आप सुलझ ही ना पाएँ। एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा रहेगा आज, थोड़ा उस पर कंट्रोल कीजिएगा। अथॉरिटी भी रहेगी लेकिन एग्रेशन भी रहेगा।
मुझे ऐसा लग रहा है कि आप अलाउ ही नहीं कर रहे कि लोग आपसे प्यार करें। प्यार मैं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला ही नहीं कर रहा कि लोग आपसे आएँ, बात करें, आप किसी से ओपन अप नहीं हो पा रहे। इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। थोड़ा सा इस चीज़ पे आपको काम करना पड़ेगा, वरना अपने आप में ही कहीं घुट कर रह जाएंगे। थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएंगे तो अच्छा रहेगा। आज लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का भी आपको मौका मिल सकता है। थोड़ा अपने हेल्थ पर काम कीजिए, अपने, अपने ऊपर थोड़ा समय व्यतीत कीजिए। ऐसा लग रहा है कि जैसा मैंने कहा कि कई चीज़ों में इन्वॉल्व है तो अपने आप को समय दे ही नहीं पा रहे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, उत्साह का लेवल बहुत ज़्यादा रहेगा और ये अति उत्साह में कन्वर्ट हो सकता है, ओवर एक्साइटमेंट में, और ये प्रॉब्लम आपको दे सकता है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा ध्यान से रहिएगा, कोई फ्रॉड आपके साथ आज हो सकता है तो थोड़ा आपको बच के रहना है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे सब कुछ अच्छा दिख रहा है। और एक चीज़ कहूँगा कि यदि आप काम करते हैं तो थोड़ा अपने पार्टनर के लिए अलग से समय निकाला कीजिए, क्योंकि शायद उस चीज़ की कमी हो रही है या आपके पार्टनर को बुरा भी लग रहा है। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा नहीं रहेगा, स्ट्रेसफुल रहेगा, तनाव रहेगा बहुत चीज़ों को लेकर। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, यदि कुछ अच्छा रिजल्ट आया है रिसेंटली या कुछ भी आपने अच्छा किया है तो उसके लिए अपने आप को एक रिवॉर्ड दीजिएगा आज। उससे क्या होगा कि आपके अंदर एक उत्साह जागेगा और आगे को लेकर बहुत अच्छा फील करेंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो पैसे के लेन देन को लेकर थोड़ा सा आज ध्यान रखें, किसी को पैसा उधार मत दें। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि महादेव का ध्यान करते हुए उनको खीर का भोग लगाएं या किसी भी मिष्ठान का भोग लगाएं और ओम शंभवाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करें। शुभ अंक है 2, शुभ कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 70%। अब चलते हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक सा है। आ, कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं, स्पेशली फाइनेंस को लेकर, पैसे को लेकर। तो पैसे को लेकर कोई बड़ा निर्णय लेना है तो ध्यान से लें। मैं तो यही कहूँगा कि आज अवॉइड करें। जिन लोगों पर भरोसा करते हैं उनके साथ ज़्यादा समय व्यतीत करना है आज। कोई अच्छी न्यूज़ आपके लाइफ से जुड़ी आज आ सकती है जो आपको उत्साह, आपका उत्साहवर्धन अवश्य करेगी। मुझे लग रहा है कि लाइफ को और आगे बढ़ाने के लिए थोड़ा आपको कहीं से पुश चाहिए, थोड़ा सा आपको कुछ, आपको चाहिए कि कोई आपको मोटिवेट करे, कोई आपको आपका साथ दे आगे बढ़ने के लिए। उस साथ की कमी है शायद लाइफ में, तो ढूंढिएगा कोई कौन ऐसा व्यक्ति है जो आपको थोड़ा बहुत मदद कर सकता है। कुछ प्लान्स आपके जो थे वो शायद आज काम करेंगे, उनका कुछ अच्छा रिजल्ट आपको प्राप्त होगा। आपसे मैं यही कहूँगा कि ठीक है, सच बोलना बहुत अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी सच ब्लंटली बोलना यानी थोड़ा कड़वाहट के साथ बोलना प्रॉब्लमेटिक होता है। आप सच बोलिए लेकिन थोड़ा सा उसको सौम्यता के साथ बोलेंगे तो आपके लिए और जिसको आप बोल रहे हैं दोनों के लिए ही अच्छा रहेगा। करियर पे चलते हैं, अच्छा दिन है। आप यदि किसी क्रिएटिव फील्ड में जुड़ा काम करते हैं अच्छा दिन रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, थोड़ा सा बिजी रहेंगे, और थोड़ा सा कई चीज़ों को लेकर परेशान भी रहेंगे। शायद कई काम आपके एंड में आके अटक जाते हैं और वो चीज़ आपको आज परेशान करेगी। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, जो भी मन में बातें चल रही हैं अपने पार्टनर से आज कीजिएगा। और उसके साथ ही ये भी कहूँगा कि यदि वो आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे किसी भी तरह से, किसी भी एस्पेक्ट में, उसके बारे में भी उनसे आपको बात करनी है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, आज का दिन ठीक ठाक है। कुछ नयापन लाना चाहते हैं अपने वैवाहिक जीवन में तो उसके लिए आज का दिन अति उत्तम है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, हार्डवर्क जो कर रहे हैं शायद वो सही रास्ते पे जा रहा है और उसके बारे में आप कॉन्फिडेंट भी हैं, तो आज का दिन अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से यही कहूँगा कि नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है। शेयर मार्केट में आज ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट मत कीजिएगा, थोड़ा नुकसान हो सकता है। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको शिवलिंग का दूध से अभिषेक करके ओम महादेवाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। आप चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक है। इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, सोचने समझने की क्षमता अच्छी रहेगी। आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा लाइफ में आगे बढ़ने की सोचिए। पुरानी चीज़ों को, पुरानी बातों को ज़्यादा महत्व मत दीजिए, क्योंकि वही चीज़ें हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। यात्रा आज करनी पड़ सकती है जो आपके लिए अच्छी रहेगी। कहीं ना कहीं से थोड़ी थोड़ा आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी हो सकती है। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाना अच्छी चीज़ है, लेकिन यदि आपके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लोग डाल रहे हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा कि थोड़ा सा उनको भी बोलिए कि भाई मेरी भी क्षमता है। कभी-कभी क्या होता है कि कोई व्यक्ति बहुत अच्छा होता है तो उसके ऊपर सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी जाती है और वो मना भी नहीं करता और इसी कारण से वो प्रॉब्लम भी झेलता है। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो बोल दीजिए लोगों को कि भाई मैं ये चीज़ नहीं कर सकता। ना कहना सीख जाएंगे जिस दिन जीवन में जीवन सरल हो जाएगा। पैसों के संबंध में कुछ काम अटक रहे थे, आज वो पूरे हो सकते हैं। करियर पे चलते हैं। यहाँ पे वही चीज़ कहूँगा जो थोड़ी देर पहले कही थी कि पुरानी बातों में खोए रहेंगे और शायद पिछले कुछ समय से खोए रहे हैं कि मैं तब ये कर लेता तो अच्छा होता, आज मैं कहीं और होता या होती। इन चीज़ों से निकली निकलने की कोशिश कीजिए। जो हो चुका वो हो चुका, अब आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। बिजनेस में दिन अच्छा है, कुछ नया करने की सोचेंगे तो एक आइडिया भी आएगा और ऐसा आइडिया आएगा जो आपको बहुत आगे तक लेके जा पाएगा। लव लाइफ पे चलते हैं। यहाँ भी वही चीज़, आज, आज पूरा दिन यही लग रहा है कि दिन तो ठीक है लेकिन पुरानी बातें हर चीज़ में याद आती रहेंगी। कभी-कभी ऐसा होता है सबके साथ कि पुरानी बातों में ही हम खोए रहते हैं। शायद आज का दिन आपका वैसा ही होगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, अपने लाइफ पार्टनर के साथ थोड़ी ओपन हार्ट कन्वर्सेशन कीजिएगा, थोड़ा माहौल को हल्का रखिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए यही कहूँगा कि थोड़ा क्रिएटिविटी लाइए अपने पढ़ने के तरीके में, अपने स्टडी पैटर्न में, क्योंकि शायद जो आप तरीके अपना रहे हैं वो आप काम नहीं कर रहे। जहाँ तक सेहत की बात है, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो इमोशनली लग ही रहा है कि पुरानी बातों में थोड़ा ज़्यादा खोए रहेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महादेव का ध्यान करते हुए उनको खीर का भोग लगाना है या किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है और महामृत्युंजय मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है ब्लू, डार्क ब्लू और भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। आप चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। दिन आज का आपका ठीक ठाक सा है, अच्छा दिन है, सेलिब्रेशन का माहौल रहेगा, घर में कुछ ना कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है। फिर भी एक मन में अनिश्चितता चलती रहेगी, बैक ऑफ the mind कुछ ना कुछ काम आपका काम है जो शायद अटक रहा है, पूरा नहीं हो रहा या आपके हिसाब से नहीं जा रहा। बैक ऑफ the mind वो चिंता चलती रहेगी, वरना तो दिन अच्छा है, बैलेंस रहेगा। कुछ करना चाहते हैं बड़ा या कुछ नया करना चाहते हैं तो सबकी इनपुट ज़रूर लें, सबसे राय मशवरा लें, लेकिन एंड डिसीजन आपका ही होना पड़, होना चाहिए। लोगों से बातें कीजिए, उसके बारे में डिस्कस कीजिए, उसके बाद ही कोई निर्णय लीजिएगा। इमोशनली आज का दिन आपके लिए अच्छा लग रहा है, लेकिन वही चीज़ जो मैंने शुरू में कही, कोई अनिश्चितता चलती रहेगी लाइफ में, वो रात के समय आपको बहुत तंग करेगी। उसके बारे में अचानक से चिंतित होना शुरू कर देंगे और वो चिंता एंग्जाइटी बढ़ाएगी और शायद स्लीप भी आपकी आज डिस्टर्ब रहे। करियर पे चलते हैं। आगे बढ़ने में बहुत उत्सुक हैं और उसके कारण कुछ जल्दबाजी में आज गलत भी कर सकते हैं, तो अपनी एनर्जी को कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अच्छा दिन है, थोड़ा अपने क्लाइंट्स के साथ जो संबंध है उनको और बेटर करने की कोशिश कीजिए। लव लाइफ पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ा समय अच्छा व्यतीत कीजिए, क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए एक दूसरे के साथ, तो अच्छा रहेगा। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, छोटी मोटी बातों पर बहुत झगड़े होंगे आज। जिन बातों को आराम से इग्नोर किया जा सकता है आज उन्हीं पे झगड़े होंगे। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि ज़्यादा ये मत सोचिए कि मेरे पास क्या नहीं है, ये सोचिए कि आपके पास क्या है, उन्हीं चीज़ों का यूटिलाइजेशन कर लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। आजकल मैंने बहुत स्टूडेंट्स के साथ देखा है, उनको सब कुछ चाहिए, नोट्स भी चाहिए, हर ऑनलाइन प्रोग्राम में भी उनको इन्वॉल्व होना है, लेकिन तब भी हमेशा बोलते रहते हैं कि मेरे पास ये कम है, वो कम है। ऐसा नहीं है, जो भी आपके पास रिसोर्सेज हैं उन्हीं का यूटिलाइजेशन कीजिए, आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी और स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे, जैसा मैंने कहा था। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका तीसरा स्थान अत्यंत बली है।
मैं यही कहूँगा कि आज अपने दोस्तों के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करेंगे तो अच्छा रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महादेव को बेलपत्र अर्पण कर कर ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक आपका चार, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। चलते हैं धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ। आज का दिन आपके लिए मिला जुला सा रहेगा। शॉर्टकट्स मत लीजिएगा किसी भी चीज़ में, आर्ग्यूमेंट से बचने की कोशिश कीजिएगा। आप थोड़े इमोशनल ज़्यादा रहेंगे, आप चाहेंगे कि हर कोई आपसे सौम्यता के साथ बात करे, लेकिन शायद ऐसा नहीं होगा और कोई भी आज आपसे थोड़ा सा भी रूड होता है, आप बहुत गलत तरह से उनसे रिएक्ट करेंगे। अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है लाइफ में, कहीं अटक गए हैं पैसों के हिसाब से कहीं, तो हो सकता है आपकी फैमिली आपकी मदद कर सके। थोड़े स्वाभिमानी होते हैं, थोड़े नहीं बहुत स्वाभिमानी होते हैं धनु राशि के जातक, तो वो हेल्प नहीं मांगते, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम कहीं पे आके अटक जाते हैं, तो ऐसे समय में <clears throat> family से हेल्प मांगी जा सकती है। शायद आपके लिए ऐसा ही कुछ मुझे दिख रहा है। थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच ले आइए लाइफ में। सपनों की दुनिया में पिछले कुछ दिनों से ज़्यादा खोए हुए हैं। इमोशनली कोई आज आपको हर्ट कर सकता है। अपने इमोशंस इतने लूज मत कर लीजिए कि कोई भी आपको हर्ट कर जाए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, जैसा मैंने शुरू में कहा था, वाद विवाद से बचने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आज यदि आपका कार्य क्षेत्र में वाद विवाद हुआ तो उसके रिजल्ट अच्छे नहीं होंगे। बिजनेस के लिए ठीक ठाक सा दिन है, ज़्यादा आपका मन नहीं लगेगा अपने बिजनेस में। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, अत्यंत शुभ दिन है। क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन में भी बहुत अच्छा दिन है। आ, कुछ प्रॉब्लम्स यदि चल रही थी तो आज बहुत आराम से वो सॉल्व हो सकती हैं, प्रयास कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, जो मेहनत कर रहे थे शायद वो सही राह में जा रही है, राह पर जा रही है, इसके लिए आज आप बहुत अच्छा फील करेंगे। अच्छा दिन है आज स्टूडेंट्स के लिए, बहुत अच्छा दिन है। कोई एग्ज़ाम पढ़ता है तो जो भी आपने मेहनत करी थी उसको बहुत अच्छी तरह से शब्दों का या फिर जो भी आपके एग्ज़ाम है उसमें यूज़ कर पाएंगे और वो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, चेस्ट से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान अत्यंत बली है, धन को लेकर थोड़ी चिंता बनी रहेगी। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महादेव का ध्यान करते हुए उनको पंचामृत का भोग लगाना है। मंदिर जा सकते हैं तो शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करना है और फिर महादेव के सामने बैठकर ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका सात, शुभ कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 65%। आप चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। दिन अच्छा है, लॉजिकल रहेंगे, अपने मस्तिष्क का, अपनी लॉजिकल थिंकिंग का बहुत अच्छा प्रयोग करेंगे। जो मेहनत कर रहे थे उसके बहुत अच्छे रिजल्ट आज मिल सकते हैं। आपसे यही कहूँगा कि जो भी लाइफ में करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म में, उसके बारे में आज विचार करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। आराम से बैठकर लॉन्ग टर्म प्लानिंग करेंगे तो बहुत अच्छे आइडियाज़ आपको आएंगे।
गलत निर्णय शायद पिछले कुछ दिनों से ले रहे हैं, इसीलिए आज का दिन है उन निर्णयों को सुधारने का, क्योंकि आज जैसे मैंने कहा लॉजिकल रहेंगे, इंटेलेक्चुअल रहेंगे, तो जो भी कुछ गलत कार्य या गलत निर्णय पिछले कुछ दिनों में लिए हैं उनको सुधारने का प्रयास कीजिएगा यदि ऑप्शन अवेलेबल है तो। ज़्यादा अपनी खुशियों को सेक्रीफाइस मत कीजिए किसी के लिए, क्योंकि लोग तो बहुत डिमांडिंग होते ही हैं। आप अच्छा करेंगे तो भी कमियां निकालेंगे, बुरा करेंगे तो तो आप बहुत ही ज़्यादा कमियां निकालेंगे। तो अपनी खुशियों का सेक्रीफाइस करना थोड़ा बंद कीजिए, अपने लिए जीना शुरू कीजिए। करियर पे चलते हैं। अच्छा दिन है आज, मेहनत का दिन है लेकिन लाभ मिलेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, जल्दबाजी नहीं करनी, चीज़ों को सामान्य रूप से आगे बढ़ने दें। लव लाइफ में यही कहूँगा कि जो प्रॉब्लम चल रही थी वो ख़त्म हो सकती है, लेकिन थोड़ा सा आपको चीज़ों को सरल करना पड़ेगा। अभी बहुत उलझे हुए लग रहे हैं, आपका रिलेशन बहुत उलझा हुआ लग रहा है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, अपने आप को अकेला फील करेंगे, भले ही आपके लाइफ पार्टनर आपके साथ ही हों फिजिकली, लेकिन कनेक्ट नहीं कर पाएंगे उनके साथ। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है आपका भी, लॉजिकल रहेंगे जैसा मैंने शुरू में कहा, उसका उपयोग आप अपनी स्टडीज़ में कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से दिन ठीक ठाक सा है, आ, सर से संबंधित कोई रोग तंग कर सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान अत्यंत बली है, तो ऊर्जा अच्छी रहेगी, उसका उपयोग कीजिएगा। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि महादेव का ध्यान करते हुए ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। शुभ अंक है आपका 6, कलर है आपका ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है 70%। चलते हैं एक्वेरियस यानी कि kumb की तरफ। आज का दिन आपके लिए अच्छा है, कोई इच्छा पूर्ति आपकी हो सकती है, इच्छा पूर्ति का योग बना हुआ है। लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं तो मदद मिलेगी क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा। कई कार्य जो आपके रुक रहे थे वो थोड़ा बहुत आगे बढ़ सकते हैं। अपने सपनों पर भरोसा कीजिए, थोड़ी अपने थिंकिंग में चेंज लाइए, थोड़ा कुछ क्रिएटिव बनिए। कई काम आपके और अच्छे हो जाएंगे यदि आप थोड़ा क्रिएटिविटी उसमें डाल देंगे। अपने पैशन को फॉलो करना कभी मत भूलिए। आज अपनी हॉबीज़ में भी थोड़ा ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कुछ कार्य जो नहीं बन रहे थे, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा, मुझे ऐसा ही लग रहा है क्योंकि नवामसा में थोड़ा सा मैं देख रहा था, तो <clears throat> आपको कुछ अलग उनके लिए करना पड़ेगा, out of the box thinking करनी पड़ेगी आपको। जो आप अब तक नहीं कर रहे वैसा उनके लिए कोई सॉल्यूशन आपको निकालना पड़ेगा। दिन तो अच्छा है, थोड़ा सा क्रिएटिव बनिए। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं, बैंकिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं, दिन अच्छा रहेगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी वही कहूँगा, जो काम अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। लव लाइफ पे चलते हैं, अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ, और जो भी कंपैटिबिलिटी इश्यूज आ रहे थे आज उनका सॉल्यूशन भी हो सकता है।
वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि जितना कम बोलेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ज़्यादा मत बोलिएगा आज, वरना प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, यदि कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है तो दूसरों से मदद मांगिए, दोस्तों से, अपने जो आपके को स्टूडेंट्स हैं उनसे मदद मांगिए, डिस्कस कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो थोड़ा खर्चा बढ़ सकता है। उपाय है महादेव को बेलपत्र चढ़ाकर, बेलपत्र अर्पण करके ओम शंकराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करें। शुभ अंक है आपका दो, कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत हैं। पाइसेस यानी कि meen की तरफ आपके लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। आ, अपने ऊपर भरोसा बढ़ेगा, थोड़े क्यूरियस रहेंगे, कई चीज़ों को लेकर नया कुछ सीखने का भी मन करेगा। ये भी अच्छा है, ये बार बार व्यक्ति में ये एहसास आना चाहिए कि उसको कुछ नया सीखना है, तो एक ऊर्जा बनी रहती है। अपने मन की बातों को सुनना शुरू कीजिए। इंट्यूशन, जैसा मैं बता चुका हूँ, meen राशि के जातकों में बहुत अच्छी होती है। कभी कभी उस इंट्यूशन को समझते नहीं हैं, तो अपनी इंट्यूशन पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए। पुरानी चीज़ों को भूल कर एक नई नया स्टेप लेने की ज़रूरत है। कुछ काम है जो आपके अटक रहे थे, कुछ लोग हैं जो आपको बस टाले ही जा रहे थे कि भैया कल कर देंगे, परसों कर देंगे, उन लोगों को छोड़कर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि वो लोग शायद आपको नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रहे हैं। तो अब आगे बढ़ने का समय है। आज स्पिरिचुअल काफ़ी फील करेंगे, पूजा पाठ में काफ़ी मन लगेगा, दिन अच्छा है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं दिन बहुत अच्छा नहीं है। कुछ ऐसे टॉक्सिक लोग हैं, कुछ ऐसे लोग हैं आपके कार्य क्षेत्र में जो आपके सामने तो आपके हितैषी बनते हैं, आपके दोस्त बनते हैं, जैसे ही आप उनकी तरफ पीठ करते हैं वो एक छुरा लेके खड़े होते हैं आप पर वार करने के लिए। मतलब कि आपके पीठ पीछे बैक बाइटिंग, आपके पीठ पीछे आपकी बुराइयां, आपके बारे में मनगढ़ंत बातें फैलाना। थोड़ा सा सजग हो जाइए, थोड़ा सा सेंसेस अपने खुले रखिएगा अपने कार्य क्षेत्र में। ऐसा बहुत शायद आपके साथ हो रहा है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, चेंज लाने की ज़रूरत है। कुछ पॉजिटिव चेंज लाएंगे तभी पॉजिटिव तरह से आगे बढ़ेंगे। करियर पे चलते हैं, जो सॉरी लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, बहुत अच्छा दिन है। रिलेशनशिप से शादी की तरफ जाने के लिए प्लानिंग करना जो है उसके लिए दिन बहुत अच्छा है। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए भी नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है या चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, पुरानी बातों को बिल्कुल भी स्थान मत दीजिएगा अपने दोनों के बीच में, वरना बहुत प्रॉब्लम्स होंगी। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि <clears throat> over confidence बहुत आ रहा है आपके अंदर और ये ओवर कॉन्फिडेंस आपको बहुत तंग करेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, थोड़ी एंग्जाइटी हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान अत्यंत बली है, तो कहीं ना कहीं से अचानक से कोई लाभकारी समाचार आ सकता है। आपके लिए उपाय है महादेव को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाकर ओम महादेवाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप कीजिए। शुभ अंक है छः, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो ये था आज का राशिफल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।